Hello guys, my name is Keshav और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसके अंदर मैं आपको गाइड करता हूं कि कैसे trading की जाती है और प्रॉफिटेबल trader कैसे बना जाता है। लगभग एक हफ्ते से मेरी कोई ऐसी वीडियो नहीं आ रही है BankNifty analysis के ऊपर जिससे आप ट्रेड कर पाओ। उसके लिए I am very apologise and very sorry because मैं अपने शेड्यूल में ज़्यादा बिजी हूँ और कुछ अपने काम से बिजी था, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना, बना, बना पा रहा था। बट अब थोड़ा टाइम मैंने निकाला है, अब मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मेरी डेली बेसिस पे BankNifty analysis की वीडियो आ पाए और जो मैं आपको कुछ गाइड कर पाता हूँ वन परसेंट भी, तो मैं आपको वो गाइड कर पाऊँ। ओके, तो हम बात करते हैं अब सीधा कि आज मार्केट ने क्या किया और कल क्या कर सकता है। अगर जैसे कि अब तक मैंने जो आपको पढ़ाया है फिफ्टी ई एम ए हो गया, इनसाइड कैंडल वगैरह वगैरह सब जो मैंने बताया है, तो दो सौ ई एम ए तो आपके ब्लैक लाइन तो ये हो ही गई, साथ में पचास ई एम ए ग्रीन वाली लाइन हो गई। जिसने वीडियो नहीं देखी है वो जाके चेकआउट कर सकता है ई एम ए के ऊपर। ओके, और बात करें कि आज मार्केट ने कैसे काम किया। सबसे पहले कैंडल तो बनी ये वाली, गैप डाउन ओपनिंग थी, सारा फॉरेन मार्केट थोड़ा नेगेटिव था, तो भाई ऑब्वियसली अपना BankNifty भी थोड़ा नेगेटिव खुलता। तो सबसे पहले इसने नीचे की साइड काफ़ी नीचे एक डाउन मूव लगाया, पर इसने नीचे से रिकवर करके वापस ऊपर की साइड क्लोजिंग दे दी। That means कि, और वो भी फिफ्टी ई एम ए के ऊपर क्लोजिंग आई है। फिफ्टी ई एम ए के नीचे जाने का ट्राई किया था, पर इसने फिर नीचे से प्रेशर आया और ये ऊपर आके इसने क्लोजिंग दी। इसका साफ सीधा मतलब है कि मार्केट अभी नीचे जाना नहीं चाहता अपने फिफ्टी ई एम ए के नीचे, और ई एम ए आपके सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह काम करते हैं, तो यहाँ पे इसने सपोर्ट की तरह काम किया, बिल्कुल प्रॉपर किया है। और यहाँ से फिर आप एक लाइन ड्रॉ ऐसे कर सकते थे कि हाँ भाई यहाँ से नीचे अगर जाएगा कोई कैंडल क्लोज की करेगी तब मैं यहाँ पे ट्रेड लूँगा, अदरवाइज़ नहीं लूँगा। ओके, तो यहाँ पे फिर एक ऊपर की साइड मूव आया, यहाँ पे ऐसे आया, पर सीरियसली यहाँ पे आप कोई ट्रेड नहीं ले सकते थे। क्या कहा मैंने, आज आपके पास ऑप्शन बाइंग का कोई चांस नहीं था। आपके पास प्रॉपर देखो क्या है, कुछ भी नहीं है आपके पास यहाँ पे प्रॉपर कुछ भी सबूत नहीं है कि मैं ट्रेड लूँ। देखो जैसे कि नीचे की साइड यहाँ पे क्लोजिंग तो आ गई, पर यहाँ पे कोई ऐसा लार्ज स्विंग भी यहाँ पे थी, देखो हम्म इसके ऊपर क्लोजिंग आई यहाँ पे, पर यहाँ पे क्या आप ट्रेड ले सकते थे? नहीं ले सकते थे। क्यों नहीं ले सकते थे? क्योंकि यहाँ पे अभी दो सौ ई एम ए ऊपर की साइड क्रॉस नहीं हुआ है। साफ सीधी बात है, जब तक आपके पास डबल कंफर्मेशन नहीं होती जब तक आप ऑप्शन बाइंग BankNifty में नहीं कर सकते। अगर जस्ट अ मिनट वेट, हम्म सो ओके, तो मैं कह रहा था कि अगर यहाँ पे पैंतीस हज़ार का लेवल क्रॉस हुआ, एक अच्छा लेवल था, अच्छी बात है, पर इसने अपने दो सौ ई एम ए के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी, तो मैं यहाँ पे ट्रेड तो लूँगा ही नहीं। और आप ध्यान रखो इस बात का, ऐसा नहीं है कि मैं बाद में आपको चार्ट एनालिसिस करके बता रहा हूँ तो ये बात बता रहा हूँ। कभी भी दो सौ ई एम ए और पचास ई एम ए इनके आसपास मार्केट अगर कहीं लेवल तोड़ता है, जैसे कि पैंतीस हज़ार लेवल तोड़ा, साइकोलॉजी लेवल है और अच्छा लेवल है, पर इसने अपने दो सौ ई एम ए को नहीं तोड़ा, तो वहाँ पे आप बिल्कुल ट्रेड मत लो। देखा ना क्या हुआ, ये नीचे आ गया और इस कैंडल ने भी बड़ा प्रयास किया कि ऊपर जाऊँ, पर ऊपर नहीं जा पाया और यहीं से धड़ाम नीचे आ गया। तो इसे कहते हैं ई एम ए का जादू। अब मैं इसको थोड़ा सा आगे लेके चलूँ अगर, हाँ इतना ही है, ओके, आगे ज़्यादा मार्केट है नहीं, तो मार्केट पूरे दिन इसी के अंदर कंसोलिडेशन होता रहा। पर जैसे कि मैंने आपको अभी शेप बना के दिखाई है, अच्छी शेप बन चुकी है और पचास ई एम ए दो सौ ई एम ए के अंदर है। अगर इस दोनों लाइन में से किसी को भी वो क्रॉस करता है ना, तो उस साइड एक अच्छा मूव आने के चांसेस हैं। मैं कोई प्रेडिक्शन नहीं कर रहा, ना कोई मैं एस्ट्रोलॉजर हूँ, पर मैं आपको सीधा price Action दिखा रहा हूँ कि देखो ऐसे काम करता है price Action, ओके। और कोई भी ट्रेड होती है तो मैं आपको देता हूँ अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, तो उसको जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की बात रही, आज भी मैंने एक ट्रेड दी थी, पर ऑप्शंस BankNifty में नहीं दी, मैंने वो दी थी आपको एक D L F, oh sorry D L F था, पता नहीं कौन सा था वो, एक हाँ हिंडलको था, हिंडलको स्टॉक्स में मैंने आपको ट्रेड दी थी। तो वहाँ पे मैंने साफ साफ कहा था कि अगर इन लेवल्स पे आए तो आपको ट्रेड करनी है, अदरवाइज़ नहीं करनी है। तो अपने लेवल पे वो आया ही नहीं और मार्केट उसके नीचे ही रही, तो वो ट्रेड एक तरह से नो नॉन एक्टिव रही, ठीक है। तो उसको इग्नोर नहीं मारते हैं। और अगर ऐसा कोई ट्रेड आता है तो मैं आपको ज़रूर ट्रेड दूंगा, पर ऐसे नहीं मैं कि मैं, मेरा कॉल ग्रुप है या फिर मैं रोज़ ट्रेड दूंगा, नहीं। ऐसे एजुकेशन पर्पस जब भी मेरे को लगेगा कि हाँ यहाँ पे एक ट्रेड आ सकती है, मैं देता हूँ, तो उसको आप Learn कीजिए कि मैंने वो ट्रेड किस लॉजिक के साथ दी है। मैं आपको लॉजिक भी बताऊँगा हाथ के हाथ, ओके। तो ये होता है कॉन्सेप्ट <clears throat> कॉल देने का, ठीक है। अब बात करते हैं कल मार्केट क्या कर सकता है। साफ सीधी बात है, अभी मैंने आपसे कहा कि अगर दो सौ ई एम में या पचास ई एम में, इन दोनों में से किसी को भी अप साइड क्रॉस करता है, यहाँ पे कोई कैंडल अच्छी स्ट्रॉन्ग बन जाती है ऐसे या फिर यहाँ बन जाती है, तो आपको वहाँ पे दो सौ तीन सौ पॉइंट BankNifty में वो जाता हुआ दिखेगा। तो उन दो सौ तीन सौ पॉइंट्स में से आपको ऑप्शंस के अंदर अपने चालीस से पचास अंक निकालना है और बिल्कुल कंप्यूटर बंद कर देना है। इसको कहते हैं साइकोलॉजी भी साथ काम करना और प्रोफेशनल की तरह काम करना, ठीक है। बिल्कुल अनफो अनमैच्योर हो गए trading मत करो, मत करो, क्योंकि आपका फिर उससे नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करके आप trading करें ताकि आपका भला हो और आपका प्रॉफिट भी बन पाए। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद। और कोई भी क्वेरी हो stock market के बारे में या ऑप्शंस के बारे में, आप मेरे से व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सएप का नंबर और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आराम से मेरे से कांटेक्ट करें, जिसकी कोई फ़ीस भी नहीं है।